पद्म पुराण के भूमि खंड में कुंजल का अपने पुत्र विज्जल का उपदेश, महर्षि जैमिनि का स्वभाव से दान की महिमा कहना तथा नरक और स्वर्ग में जाने वाले पुरुषों का वर्णन। तंत्र कुंजल ने अपने पुत्र विज्जल को उपदेश देते हुए कहा, बेटा, प्रत्येक भोग में शुभ और अशुभ कर्म ही कारण है। पुण्य कर्म से जीव सुख भोगता है और पाप कर्म से दुख का अनुभव करता है। किसान अपने खेत में जैसा बीज बोता है, वैसा ही फल उसे प्राप्त होता है। इसी प्रकार जैसा कर्म किया जाता है, वैसा ही फल का उपभोग किया जाता है। इस शरीर के विनाश का कारण भी कर्म ही है। हम सब लोग कर्म के अधीन हैं। संसार में कर्म ही जीवों की संतान है। कर्म ही उनके बंधु बांधव हैं और कर्म ही यहाँ पुरुष को सुख दुख में प्रवृत्त करते हैं। जैसे किसान को उसके प्रयत्न के अनुसार खेती का फल प्राप्त होता है, उसी प्रकार पूर्व जन्म का किया हुआ कर्म ही कर्ता को मिलता है। जीव अपने कर्मों के अनुसार ही देवता, मनुष्य, पशु, पक्षी और स्थावर योनियों में जन्म लेता है तथा उन योनियों में वह सदा अपने किए हुए कर्म को ही भोगता है। दुख और सुख दोनों अपने ही किए हुए कर्मों के फल हैं। जीव गर्भ की शैया पर सोकर पूर्व शरीर के द्वारा हुए शुभ अशुभ कर्मों का फल भोगता है। पृथ्वी पर कोई भी पुरुष ऐसा नहीं है जो पूर्व जन्म के किए हुए कर्म को अन्यथा कर सके। सभी जीव अपने कमाए हुए सुख दुख को ही भोगते हैं। भोग के बिना किए हुए कर्म का नाश नहीं होता। पूर्व जन्म के बंधन स्वरूप कर्म को कौन मिटा सकता है? बेटा, विषय एक प्रकार के विघ्न हैं। जरा आदि अवस्थाएँ उपद्रव हैं। ये पूर्व जन्म के कर्मों से पीड़ित मनुष्य को पुनः पुनः पीड़ा पहुंचाते रहते हैं। जिसको जहाँ भी सुख या दुख भोगना होता है, देव उसे बलपूर्वक वहाँ पहुँचा देता है। जीव कर्मों से बंधा रहता है, प्रारब्ध को ही जीवों के सुख दुख का उत्पादक बताया गया है। महाप्राग चोल देश में सुबाहु नाम के एक राजा हो गए हैं। जैमिनी नाम के ब्राह्मण उनके पुरोहित थे। एक दिन पुरोहित ने राजा सुबाहु को संबोधित करके कहा, राजन, आप उत्तम उत्तम दान कीजिए। दान के ही प्रभाव से सुख भोगा जाता है। मनुष्य मरने के पश्चात दान के ही बल से दुर्गम लोगों को प्राप्त होता है। दान से सुख और सनातन यश की प्राप्ति होती है। दान से ही मृत्यु लोक के मनुष्य की उत्तम कीर्ति होती है। जब तक इस जगत में कीर्ति स्थित रहती है, तब तक उसका कर्ता स्वर्गलोक में निवास करता है। अतः मनुष्यों को चाहिए कि वे पूर्ण प्रयत्न करके सदा दान करते रहें।
राजा ने पूछा द्विश्रेष्ठ दान और तपस्या इन दो में दुष्कर कौन है? तथा परलोक में जाने पर कौन महान फल देने वाला होता है, ये मुझे बताइए। तो जैमिनि जी कहने लगे, राजन, इस पृथ्वी पर दान से बढ़कर दुष्कर कार्य दूसरा कोई नहीं है। ये बात प्रत्यक्ष देखी जाती है, सारा लोक इसका साक्षी है। संसार में लोभ से मोहित मनुष्य धन के लिए अपने प्यारे प्राणों की भी परवाह न करके समुद्र और घने जंगलों में प्रवेश कर जाते हैं। कितने ही मनुष्य धन के लिए दूसरों की सेवा तक स्वीकार कर लेते हैं। विद्वान लोग धन के लिए पाठ करते हैं तथा दूसरे दूसरे लोग धन की इच्छा से ही हिंसा पूर्ण और कष्ट साध्य कार्य करते हैं। इसी प्रकार कितने ही लोग खेती के कार्य में संलग्न होते हैं, इस तरह दुख उठाकर कमाया हुआ धन प्राणों से भी अधिक प्रिय जान पड़ता है। ऐसे धन का परित्याग करना अत्यंत कठिन है। महाराज, उसमें भी जो न्याय से उपार्जित धन है, उसे यदि श्रद्धापूर्वक विधि के अनुसार सुपात्र को दान दिया जाए तो उसका फल अनंत होता है। श्रद्धा देवी धर्म की पुत्री है। वे विश्व को पवित्र एवं अभ्युदयशील बनाने वाली है। इतना ही नहीं, वह सावित्री के समान पावन जगत को उत्पन्न करने वाली तथा संसार सागर से उद्धार करने वाली है। आत्मवादी विद्वान श्रद्धा से ही धर्म का चिंतन करते हैं, जिनके पास किसी भी वस्तु का संग्रह नहीं है। ऐसे अकिंचन मुनि श्रद्धालु होने के कारण ही स्वर्ग को प्राप्त हुए हैं। नृपश्रेष्ठ, दान के कई प्रकार हैं, परंतु अन्न दान से बढ़कर प्राणियों को सदगति प्रदान करने वाला दूसरा कोई दान नहीं है। इसलिए जल सहित अन्न का दान अवश्य करना चाहिए। दान के समय मधुर और पवित्र वचन बोलने की भी आवश्यकता है। अन्नदान संसार सागर से तारने वाला हित साधक तथा सुख संपत्ति का हेतु है। यदि शुद्ध चित्त से श्रद्धापूर्वक सुपात्र व्यक्ति को एक बार भी अन्न का दान दिया जाए तो मनुष्य सदाई उसका उत्तम फल भोगता रहता है। अपने भोजन में से मुट्ठी भर अन्न अग्रग्रास के रूप में अवश्य दान करना चाहिए। उस दान का बहुत बड़ा फल है। उस अक्षय बताया गया है, जो प्रतिदिन शेर भर या मुट्ठी भर भी अन्न ना दे सके, वह मनुष्य पर्व आने पर आस्तिकता, श्रद्धा तथा भक्ति के साथ एक ब्राह्मण को भोजन करा दे। राजन, जो प्रतिदिन ब्राह्मण को अन्न देते और जल सहित मिष्टान भोजन कराते हैं, वे मनुष्य सरगामी होते हैं। वेदों के पारगामी ऋषि अन्न को ही प्राण स्वरूप बतलाते हैं। अन्न की उत्पत्ति अमृत से हुई है। महाराज, जिसने किसी को अन्न का दान किया है, उसने मानो प्राण दान दिया है। इसलिए आप यत्न करके अन्न का दान कीजिए।
सुबाहु ने कहा, देवश्रेष्ठ, आप मुझसे स्वर्ग के गुणों का वर्णन कीजिए। तो जैमिनी जी बोले, राजन, स्वर्ग में नंदनवन आदि अनेक दिव्य उद्यान हैं, जो अत्यंत मनोहर, पवित्र और समस्त कामनाओं को पूर्ण करने वाले हैं। इनके सिवा वहाँ परम सुंदर दिव्य विमान भी हैं। पुण्य आत्मा मनुष्य उन विमानों पर सुखपूर्वक विचरण किया करते हैं। वहाँ नास्तिक नहीं जाते, चोर, असंयमी, निर्दयी, चुगलखोर, कृतघन और अभिमानी भी नहीं जाने पाते। जो सत्य के आधार पर रहने वाले शोर, दयालु, क्षमाशील, याज्ञिक तथा दानशील हैं, वे ही मनुष्य वहाँ जाने पाते हैं। वहाँ किसी को रोग, बुढ़ापा, मृत्यु, शोक, जाड़ा, गर्मी, भूख, प्यास आदि गलानी नहीं सताती। राजन, ये तथा और भी बहुत से स्वर्गलोक के गुण हैं। अब वहाँ के दोषों का वर्णन सुनिए। वहाँ सबसे बड़ा दोष यह कि दूसरों की अपने से बड़ी हुई संपत्ति देखकर मन में असंतोष होता है। तथा स्वर्गीय सुख में आसक्त चित्त वाले प्राणियों का पुण्य क्षीण होते ही सहसा वहाँ से पतन हो जाता है। यहाँ जो शुभ कर्म किया जाता है, उसका फल वहीं स्वर्ग में भोगा जाता है। राजन, ये कर्म भूमि है और स्वर्ग को भोग भूमि माना गया है। तो स्वभाव ने कहा, भ्रमण, स्वर्ग के अतिरिक्त जो दोष रहित सनातन लोग हों, उनका मुझसे वर्णन कीजिए। तो जैमिनि कहने लगे, राजन, ब्रह्मलोक से ऊपर भगवान श्री विष्णु का परम पद है। वे शुभ सनातन एवं ज्योतिर्मय धाम है, उसी को पर ब्रह्म कहा गया है। विषय आसक्त मूढ़ मन पुरुष वहाँ नहीं जा सकते। दम्भ, लोभ, भय, क्रोध, द्रोह और द्वेष से आक्रांत मनुष्य का वहाँ प्रवेश नहीं हो सकता। जो ममता और अहंकार से रहित निर्द्वंद, जितेंद्रिय तथा ध्यान योग परायण हैं, वे साधु पुरुष ही उस धाम में प्रवेश करते हैं। सुबाहु ने कहा, महाभाग, मैं स्वर्ग में नहीं जाऊँगा। मुझे उसकी इच्छा नहीं है। जिस स्वर्ग से एक दिन नीचे ही गिरना पड़ता है, उसकी प्राप्ति कराने वाला कर्म ही मैं नहीं करूँगा। मैं तो ध्यान योग के द्वारा देवेश्वर लक्ष्मीपति का पूजन करूँगा और दा तथा परले से रहित विष्णु लोक में जाऊँगा। जैमिनी बोले, राजन, तुम्हारा कथन ठीक है। तुमने सबके कल्याण की बात कही है। वास्तव में राजा दानशील हुआ करते हैं। वे बड़े बड़े यज्ञों द्वारा भगवान श्री विष्णु का यजन करते हैं।
यज्ञों में सब प्रकार के दान दिए जाते हैं। उत्तम यज्ञों से पहले अन्न और फिर वस्त्र एवं तांबुल का दान किया जाता है। इसके बाद स्वर्ण दान, भूमि दान, गौ दान की बात कही जाती। इस प्रकार उत्तम यज्ञ करके राजा लोग अपने शुभ कर्मों के फल स्वरूप विष्णु लोक में जाते हैं। दान से तृप्ति लाभ करते और संतुष्ट होते हैं। अतः राजेंद्र, आप भी न्याय उपार्जित धन का दान कीजिए। दान से ज्ञान और ज्ञान से आपको सिद्धि प्राप्त होगी। जो मनुष्य इस उत्तम और पवित्र आख्यान का श्रवण करेगा, वह सब पापों से मुक्त होकर विष्णु लोक में चला जाएगा। सुबाहु ने पूछा, ब्राह्मण, मनुष्य किस दुष्कर्म से नरक में पड़ते हैं और किस शुभ कर्म के प्रभाव से स्वर्ग में जाते हैं, ये बात मुझे बताइए। तो जैमिनी जी ने कहा, जो द्विज लोभ से मोहित होकर पावन ब्राह्मणत्व का परित्याग करके कुकर्म से जीविका चलाते हैं, वे नरकगामी होते हैं। जो नास्तिक हैं, जिन्होंने धर्म की मर्यादा भंग की है, जो काम भोग के लिए उत्कंठित, दाम्भिक और कृतघन हैं, जो ब्राह्मणों को धन देने की प्रतिज्ञा करके भी नहीं देते, चुगली खाते, अभिमान रखते, झूठ बोलते हैं, जिनकी बातें परस्पर विरुद्ध होती हैं, जो दूसरों का धन हड़प लेते हैं, दूसरों पर कलंक लगाने के लिए वो सुख रहते हैं और प्राय संपत्ति देखकर जलते हैं, वे नरक में जाते हैं। जो मनुष्य सदा प्राणियों के प्राण लेने में लगे रहते हैं, प्राय निंदा में प्रवृत्त होते, कुएँ, बगीचे, पोखरे और पोसले को दूषित करते, सरोवरों को नष्ट भ्रष्ट करते तथा शिशुओं, भृत्यों और अतिथियों को भोजन दिए बिना ही स्वयं भोजन कर लेते हैं, जिन्होंने पितृयाग अर्थात श्राद्ध और देवयाग अर्थात यज्ञ का त्याग कर दिया है, जो संन्यास तथा अपने रहने के आश्रम को कलंकित करते हैं और मित्रों पर लांछन लगाते हैं, वे सब के सब नरकगामी होते हैं। जो प्रयाज नामक यज्ञों, शुद्ध चित्त वाली कन्याओं, साधु पुरुषों और गुरुजनों को दूषित करते हैं, जो काठ, कील, शूल अथवा पत्थर गाड़ कर रास्ता रोकते हैं, काम से पीड़ित रहते हैं और सब वर्णों के यहाँ भोजन कर लेते हैं तथा जो भोजन के लिए द्वार पर आए हुए जीव का हीन ब्राह्मणों की अवहेलना करते हैं, वे नरकों में पड़ते हैं। जो दूसरों के खेत, जीविका, घर और प्रेम को नष्ट करते हैं, जो हथियार बनाते और धनुष बाण का विक्रय करते हैं, जो मूढ़ मानव, अनाथ, वैष्णव, दीन, रोग आतुर और वृद्ध पुरुषों पर दया नहीं करते तथा जो पहले कोई नियम लेकर फिर संयमहीन होने के कारण चंचलतावश उसका परित्याग कर देते हैं, वे नरकगामी होते हैं।
अब मैं स्वर्गामी पुरुषों का वर्णन करूँगा। जो मनुष्य सत्य, तपस्या, ज्ञान, ध्यान तथा स्वाध्याय के द्वारा धर्म का अनुसरण करते हैं, वे स्वर्गामी होते हैं। जो प्रतिदिन हवन करते हैं तथा भगवान जी के ध्यान और देवताओं के पूजन में संलग्न रहते हैं, वे महात्मा स्वर्गलोक के अतिथि होते हैं। जो बाहर भीतर से पवित्र रहते, पवित्र स्थान में निवास करते, भगवान वासुदेव के भजन में लगे रहते तथा भक्तिपूर्वक श्री विष्णु की शरण में जाते हैं, वे सदा आदर पूर्वक माता पिता की सेवा करते और दिन में नहीं सोते, जो सब प्रकार की हिंसा से दूर रहते, साधुओं का संग करते और सबके हित में संलग्न रहते हैं, वे मनुष्य स्वर्गामी होते हैं। जो गुरुजनों की सेवा में संलग्न, बड़ों को आदर देने वाले, दान न लेने वाले, शस्त्रों मनुष्यों को भोजन परोसने वाले, शस्त्रों मुद्राओं का दान करने वाले तथा शस्त्र मनुष्यों को दान देने वाले हैं, वे पुरुष स्वर्ग लोक में जाते हैं। जो युवावस्था में भी क्षमाशील और जितेंद्रिय है, जिसमें वीरता भरी है, जो स्वर्ण, गौ, भूमि, अन्न और वस्त्र का दान करते हैं, जो अपने से देश रखने वालों के भी दोष कभी नहीं कहते, बल्कि उनके गुणों का ही वर्णन करते हैं, जो विज्ञ पुरुषों को देखकर प्रसन्न होते, दान देकर प्रिय वचन बोलते तथा दान के फल की इच्छा का परित्याग कर देते हैं, वे मनुष्य स्वर्गामी होते हैं। जो पुरुष प्रति मार्ग में तथा निवृत्ति मार्ग में भी मुनियों और शास्त्रों के कथन के अनुसार ही आचरण करते हैं, वे स्वर्गलोक के अतिथि होते हैं। जो मनुष्यों से कटु वचन बोलना नहीं जानते, जो प्रिय वचन बोलने के लिए प्रसिद्ध हैं, जिन्होंने बामली, कुआ, सरोवर, पोसला, धर्मशाला और बगीचे बनवाए हैं, जो मिथ्यावादियों के लिए भी सत्यपूर्ण वर्ताव करने वाले और कुटिल मनुष्यों के लिए भी सरल हैं, वे दयालु और सदाचारी मनुष्य स्वर्गलोक में जाते हैं। जो एकमात्र धर्म का अनुष्ठान करके अपने प्रत्येक दिवस को सदा सफल बनाते हैं तथा नित्य ही व्रत का पालन करते हैं, जो शत्रु और मित्र के समान भाव से सराहना करते हैं और सबको समान दृष्टि से देखते हैं, जिनका चित्त शांत है, जो अपने मन को वश में कर चुके हैं, जिन्होंने माया से डरे हुए ब्राह्मणों तथा स्त्रियों की रक्षा का नियम ले रखा है, जो गंगा, पुष्कर तीर्थ और विशेषता गया में पितरों का पिंडदान करते हैं, वे स्वर्गामी होते हैं। जो इंद्रियों के वश में नहीं रहते, जिनकी संयम में प्रवृत्ति है, जिन्होंने लोभ, भय और क्रोध का परित्याग कर दिया है, जो शीत में पीड़ा देने वाले जूं, खटमल और डांस आदि जंतुओं का भी पुत्र की भांति पालन करते हैं, उन्हें मारते नहीं, सरदा मन और इंद्रियों के निग्रह में लगे रहते हैं और परोपकार में ही जीवन व्यतीत करते हैं, वे मनुष्य स्वर्ग लोक के अतिथि होते हैं।
जो विशेष विधि के अनुसार यज्ञों का अनुष्ठान करते, सब प्रकार के द्वंद्व को सहते और इंद्रियों को वश में रखते हैं, जो पितृ और सत्य गुण में स्थित रहकर मन, वाणी तथा क्रिया द्वारा भी कभी प्राय स्त्रियों के साथ रमन नहीं करते, निंदित कर्मों से दूर रहते हैं, विहित कर्मों का अनुष्ठान करते हैं तथा आत्मा की शक्ति को जानते हैं, वे मनुष्य स्वर्गामी होते हैं। जो दूसरों के प्रतिकूल आचरण करता है, उसे अत्यंत दुखदायी घोर नरक में गिरना पड़ता है। तथा जो सदा दूसरों के अनुकूल चलता है, उस मनुष्य के लिए सुखदायिनी मुक्ति दूर नहीं राजन, कर्मों द्वारा जिस प्रकार दुर्गति और सुगति प्राप्त होती है, वे सब मैंने तुम्हें यथार्थ रूप से बतला दिया। कुंजल कहता है, धर्म अधर्म की संपूर्ण गति के विषय में महर्षि जैमिनि का भाषण सुनकर राजा सुबाहु ने द्विश्रेष्ठ, मैं भी धर्म का ही अनुष्ठान करूँगा, पाप का नहीं। जगत की उत्पत्ति के स्थान भूत भगवान वासुदेव का निरंतर भजन करूँगा। इस निश्चय के अनुसार राजा सुबाहु ने धर्म के द्वारा भगवान मधुसूदन का पूजन किया तथा नाना प्रकार के यज्ञ द्वारा भगवान की आराधना करके तथा संपूर्ण भोगों को भोग कर वे शीघ्र प्रसन्नता पूर्वक विष्णु लोक को पधार की।